हेलो दोस्तों, welcome back to Success Classes. अभी तक हमने देखो SOCIOLOGY में दो क्लासेस देख लिए, ये आज आपका थर्ड क्लास होगा। जो दो क्लास देखा उसमें पहला क्लास जो था आपका इमरजेंस ऑफ SOCIOLOGY से लेकर था, और दूसरा क्लास था वो आपका स्कोप ऑफ SOCIOLOGY था। जो अभी तक बच्चे अभी तक नहीं देखे वो प्लेलिस्ट में वीडियो पड़ा है, जाकर देख सकते हैं। आज से हम देखो थर्ड टॉपिक शुरू करेंगे, जिसमें क्या होता है कि SOCIOLOGY को अदर अदर सब्जेक्ट से कंपेयर किया जाता है, उससे देखा जाता है कि इस, इन दोनों में क्या कॉमन चीज़ें हैं और क्या डिफरेंसेस है। और साथ ही ये भी दिखाया जाता है कि POLITICAL SCIENCE का SOCIOLOGY पे क्या इंपैक्ट है और जो SOCIOLOGY है उसका POLITICAL SCIENCE पे क्या इंपैक्ट है। तो इस वे में जो कि हम इस सारे सब्जेक्ट को डिस्कस करेंगे। तो आज जो पहला टॉपिक है, पहला सब्जेक्ट है, वो है आपका POLITICAL SCIENCE। ये आपका देखो शॉर्ट में क्वेश्चन आता है दस नंबर का, इसी को आज हम लोग डिस्कस करेंगे, POLITICAL SCIENCE देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो ये है हमारा आ, मैंने देखो मैं आपको ओवरव्यू दे देता हूँ कि इस वाले टॉपिक में मैंने पहले इंट्रो बनाने की कोशिश की है, फिर कुछ कॉमन टॉपिक है वो मैंने सिर्फ डायग्राम के थ्रू बनाने के बताए के थ्रू बताया है कि क्या क्या कॉमन टॉपिक जो दोनों सब्जेक्ट में पढ़े जाते हैं। इस तरह से आप भी अप्रोच कर सकते हो, तो एग्जामिनर को थोड़ा सा इनोवेटिव लगेगा, इंप्रेसिव लगेगा। फिर उसका दोनों में क्या रिलेशनशिप है ये मैंने वेरियस थिंकर के थ्रू, उनके स्टडीज़ के थ्रू बताया है यहाँ पे। फिर एक कंक्लूजन यहाँ पे मैंने लिखा है, दोनों में डिफरेंसेस भी क्या है ये भी बता दिया, और कंक्लूजन एक ऐसा होना चाहिए जो बैलेंस करे आपके पूरे जो आपने ऊपर लिखा है उसको एक बैलेंस करते हुए कंक्लूजन होना चाहिए। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहले इंट्रो से शुरू करते हैं कि इसका इंट्रो कैसे बन सकता है। आप भी अपना अपने हिसाब से कुछ इंट्रो अगर आपके पास कुछ बेटर होगा तो आप कमेंट करके हमको बताइएगा। तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे इंट्रो मैंने लिखा है, ये देखो जो स्टेटमेंट है ये हॉबहाउस के हॉबहाउस का स्टेटमेंट है, आप यहाँ पे कोट कर सकते हो हॉबहाउस को। ठीक है, मैं उनका नाम की स्पेलिंग लिख सकता हूँ, ये है, ये बी है। ठीक है, हॉबहाउस का ये स्टेटमेंट है पहला SOCIOLOGY के डेफिनेशन के लिए। तो यहाँ पे बताया जाता है कि sociology is the fundamental social science which studies humans whole social life. ठीक है, ये किसका स्टेटमेंट है, हॉबहाउस का स्टेटमेंट है। मैंने यहाँ पे लिखा नहीं, आप लिख सकते हैं। ठीक है, कोट करेंगे तो और अच्छा आपको नंबर मिलेगा। एट द अदर हैंड अगर हम देखें तो जो POLITICAL SCIENCE है is concern with political life of human. तो मैंने यहाँ पे लाइफ को कोट सेंटर में रखते हुए बताया कि SOCIOLOGY देखोगे तो जो सोशल लाइफ है ह्यूमन की होल लाइफ है उस पे बेस, उस, उस बेस पे स्टडी करता है, जबकि जो POLITICAL SCIENCE है वो ह्यूमन की पॉलिटिकल लाइफ का बात करता है। तो इस तरह से दोनों को कॉमन फैक्टर को लेते हुए हमने इसको डिफाइन किया है। ठीक है, अब कुछ यहाँ पे आ, ये डायग्राम है जिसके थ्रू मैंने बताया कि क्या-क्या दोनों में कॉमन टॉपिक जो दोनों सब्जेक्ट पढ़ते हैं, स्टडी करते हैं, रिसर्च करते हैं। तो पहले यहाँ शुरू करते हैं पावर, जो कि दोनों सब दोनों सब्जेक्ट में आता है, SOCIOLOGY का भी टॉपिक है और POLITICAL SCIENCE का। इसी तरह democracy, pressure group, social movement, bureaucracy and governance, class, caste, gender, state and societies, political parties, ठीक है। तो ये मुझे जो उस टाइम याद आए मेन मेन टॉपिक वो सारी दिए, और भी हो सकते हैं दो चार पाँच और टॉपिक हो सकते हैं, लेकिन मेन मेन ये थे। और बाकी आपके पास स्पेस होगा तो आप लिखिएगा, अदरवाइज इतना तो सफिशियंट है एक ओवरव्यू समझने के लिए कि हाँ दोनों में क्या कॉमन टॉपिक हम स्टडीज करते हैं, ठीक है। तो यही हम सिमिलरिटी बताना शुरू कर देते हैं। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे शुरू करते हैं कि रिलेशनशिप बिटवीन सब्जेक्ट, बहुत सब्जेक्ट, दोनों सब्जेक्ट में क्या क्या रिलेशनशिप है। तो यहाँ पे आप गुन्नार मिर्डल का एक स्टडी है उसको कोट करते हैं कि इन्होंने जो स्टडी है स्टडी ऑफ एशियन ड्रामा, ठीक है, tell about role of state in social changes. इन्होंने बताया था किस तरह से जो स्टेट है वो समाज में परिवर्तन लाता है। अब चूंकि स्टेट देखो POLITICAL SCIENCE का टॉपिक है, लेकिन सोशल चेंज जो कि SOCIOLOGY का टॉपिक है, तो इस तरह से दोनों में सिमिलरिटी एक सिमिलरिटी बताया जा रहा है कि किस तरह से स्टेट इंपैक्ट लाता है सोशल चेंज में। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मैंने यहाँ पे लिख भी दिया कि इंडिया का 1991 का <clears throat> सॉरी इंडिया जो 1991 का इकोनॉमिक रिफॉर्म था उसका इन्फ्लुएंस आप देखेंगे तो कितने बड़े स्तर पर सोसाइटी में चेंज आया है इंडिया में। एक मिडिल क्लास जो कि उभर के आया सामने, जो कि काफ़ी उसने इम्पैक्ट डाला इंडिया को, एक कंज्यूमर, कंज्यूमर मार्केट भी बनाया, एक प्रोड्यूसर मार्केट भी बनाया। तो ये कई सारे स्तर पे इसके रिफॉर्म के कई सारे जो कि चेंजेस सोसाइटी में उनको देखने को मिले थे, बट हम यहाँ पे शॉर्ट में बताएंगे, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, ठीक है। सेकंड यहाँ पे हम वेबर को कोट करते हैं। देखो जो जो थिंकर आप उनको अंडरलाइन कीजिए या फिर ऐसे बॉक्स में उनको लिख दीजिए ताकि एग्जामिनर का जो कि ध्यान उस पर जाए। तो वेबर का जो ब्यूरोक्रेट आइडियल टाइप है, इन्होंने एक आइडियल टाइप दिया था ब्यूरोक्रेट का, ठीक है। तो इनकी ये स्टडी बताती है कि किस तरह से ब्यूरोक्रेट जो होते हैं वो जो कि एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है development of capitalism in society, यानी समाज में जो कि पूंजीवाद के डेवलपमेंट में किस तरह से जो कि ब्यूरोक्रेट एक इंपॉर्टेंट रोल निभाता है, ये इनके ब्यूरोक्रेट आइडियल टाइप स्टडी में हमको पता चलता है। यानी कि ब्यूरोक्रेसी और सोशल डेवलपमेंट की बात यहाँ पे हमको देखने को मिल रही है। फिर देखो इसी तरह आते हैं आपके सोशियोलॉजिस्ट परेटो मोस्का, इनकी स्टडी बताती है किस तरह से जो सोसाइटी के एलिट क्लास होते हैं वो पावर को सोसाइटी में इन्फ्लुएंस करते हैं। क्योंकि पावर देखो मेनली देखोगे तो POLITICAL SCIENCE का टॉपिक है, लेकिन ये SOCIOLOGY में भी इस तरह से यूज हो रहा है क्योंकि एलिट क्लास जो है वो इसको इन्फ्लुएंस करते हैं, ठीक है। फिर इंडिया के हिसाब से देखते हैं तो रजनी कोठारी को कोट करेंगे, इनकी एक क्वेश्चन, इनकी जो स्टडी है इंडियन पॉलिटिक्स को लेकर स्टडी है, तो ये बताते हैं किस तरह जो कास्ट सिस्टम है इंडिया में वो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इंडियन पॉलिटिक्स में। तो कास्ट सिस्टम देखो एक SOCIOLOGY का टॉपिक है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट रोल, रोल प्ले कर, आप भी देखो विलेज लेवल पे कास्ट सिस्टम काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल करता है इंडियन पॉलिटिक्स में। जैसे अगर आप यूपी में देखो तो यादव जो कास्ट है इसके आधार पर अखिलेश यादव जो कि सीएम भी बन चुके हैं, मुलायम सिंह यादव भी बन सके हैं। बिहार में भी देखोगे तो यादव कास्ट के आधार पे जो कि लालू यादव भी सीएम बन चुके हैं। और यूपी में ही देखोगे तो सुश्री मायावती जी जो है वो भी S C S T caste के आधार पर ही सीएम बनी थी। ये कास्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट प्ले रोल करता है, ठीक है। जेंडर डायमेंशन के, जेंडर के आधार पर भी बात करें, जो जेंडर देखो ये टॉपिक है मेनली SOCIOLOGY का, ये कैसे पॉलिटिकल में इंपैक्ट है, देखो यहाँ पे बात करता है कि gender dimension also impact the power relationship. कैसे? There are low participation of women in politics in all country due to patriarchy in society. Gender gap report हमें ये बताती है। मैंने यहाँ पे रिपोर्ट का भी मेंशन कर दिया ताकि मेरी जो बात है वो पुख्ता हो, मैं कहीं से हवा में बात नहीं कर रहा हूँ, उसकी बात यहाँ पे मैं कर रहा हूँ। यानी कि यहाँ पे ओवरऑल बोला जा रहा है कि पैट्रियार्की, अगर आप देखोगे लगभग सभी देशों में पैट्रियार्की के कारण जो कि महिलाओं का जो पार्टिसिपेशन है लगभग पॉलिटिक्स में, लगभग सभी देशों में देखोगे, कुछ दो चार को छोड़ दे तो बहुत लो है। यानी कि अगर आपको वहाँ पे रेशियो दिखेगा, जैसे इंडिया में देख लो, इंडिया में भी अगर आप देखोगे तो पंद्रह परसेंट के आसपास ही केवल वुमेन पार्टिसिपेशन है आपका पार्लियामेंट में, तो काफ़ी लो है। अ, ऐसा नहीं कि फिफ्टी फिफ्टी परसेंट इक्वलिटी नहीं है। तो जेंडर डायमेंशन के, जेंडर चूंकि SOCIOLOGY टॉपिक है लेकिन पावर के आधार पर देख रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर हमको देखने को मिल रही है। तो थोड़ा सा, अ, इसको पैट्रियार्की से भी हमने जोड़ने की कोशिश की है। सेकंड यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं क्लास सिस्टम। तो बताया जाता है कि many class based on pressure group, बहुत सारे आप देखो क्लास है जो प्रेशर ग्रुप के आधार पर बनते हैं और अपना प्रेशर ग्रुप एक बनाते हैं, एक इकट्ठा होकर अपने एक उद्देश्य के लिए, और वो, वो जो कि प्लुरलिस्टिक डेमोक्रेसी को इन्फ्लुएंस करते हैं। जैसे इंडिया में देख लो कई सारे प्रेशर ग्रुप है, वो जो कि आपका डेमोक्रेसी की जो पॉलिसी होती है, गवर्नमेंट की जो पॉलिसी है, उसको कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस करते हैं, अपने फेवर में करने की कोशिश करते हैं। ये जो क्लास सिस्टम है जो एक समूह बनाकर प्रेशर ग्रुप के तौर पे काम करता है, ये डेमोक्रेसी के जो रोल है उस पर कहीं ना कहीं अपना इन्फ्लुएंस रखता है। तो ये पॉलिटिकल SOCIOLOGY का एंगल हमने यहाँ पे जोड़कर बताया है। फिर एक बोला जाता है यहाँ पे डिपेंडिंग थ्योरी है, जिसके मेन प्रवर्तक कौन है, इमैनुअल वालरस्टीन और, और एक और है आंद्रे गुंडर फ्रैंक, ठीक है, या फिर इनको ए जी फ्रैंक भी बोल सकते हो अगर आप प्रोनाउंस ठीक से नहीं कर पा रहे हो तो ए जी फ्रैंक भी बोल सकते हो और इमैनुअल वालरस्टीन, ठीक है। ये डिपेंडिंग थ्योरी के प्रवर्तक थे। इन्होंने क्या बोला, इस, इन्होंने एक्सप्लेन किया कि किस तरह से जो आप देखोगे इंटरनेशनल पॉलिटिक्स है वो जो कि where rich country exploit poor and developing country, यानी डिपेंडिंग थ्योरी क्या कहती है कि जो रिच कंट्री है जैसे यूरोपियन कंट्री है वो देखो एक्सप्लॉइट यानी शोषण का काम करती है, एक SOCIOLOGY का टॉपिक है एक्सप्लॉयटेशन, वो देखो पुअर और डेवलपिंग कंट्री को एक्सप्लॉइट करते हैं। जैसे आप इंडिया के केस ले लो, ब्रिटिशर्स आए थे इंडिया को कॉलोनी बनाए अपना, बहुत सारे देशों को अपना कॉलोनी बनाए, इवन अफ्रीका में, इवन आपका एशिया में, तो बहुत सारे देशों को कॉलोनी बनाए। तो क्या करते थे कॉलोनी में, उनको एक्सप्लॉइट करते थे, उनके सारे खजाने को ले लेते ले लेते थे, लूट लेते थे। तो ये इंटरनेशनल लेवल पॉलिटिक्स भी हमने यहाँ पे बात कर ली है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो कहा जाए कि dynamic of political sphere also impact the society. For example अगर आप देखोगे तो जो डोमिनेंट कास्ट है एम एन श्रीनिवास का, इन्होंने स्टडी किया था डोमिनेंट कास्ट को लेकर इंडिया में, in Indian politics influence the stratification of society, यानी जो समाज का स्तरीकरण है, जैसे कि समाज में कौन ऊपर है कौन नीचे है, एक क्लास है, तो उस उसमें देखो जो डोमिनेंट कास्ट है ये देखो इन्फ्लुएंस करता है स्ट्रेटिफिकेशन को। अगर देखो कोई डोमिनेंट कास्ट है, डोमिनेंट कास्ट है किसी विलेज में या किसी सोसाइटी में। वो क्या हुआ, इलेक्शन में पार्टिसिपेट किया, पॉलिटिक्स में उसने पार्टिसिपेट किया, इलेक्शन की लड़ा और जीत गया, तो उसका जो अगर वो यहाँ पे रहता था तो अब उसका सोशल स्ट्रेटिफिकेशन इंप्रूव हो जाएगा और वो देखो समाज में प्रतिष्ठित व्यक्ति बन जाएगा और वो समाज में ऊपर हो जाएगा एक तरह से लोगों की नज़र में। तो कहीं ना कहीं जो डोमिनेंट कास्ट है वो स्ट्रेटिफिकेशन ऑफ सोसाइटी को भी जो कि इन्फ्लुएंस करती है, ऐसा एम एन श्रीनिवास द्वारा बताया जा रहा है। और नेक्स्ट देखो वुमेन के पर्सपेक्टिव से भी देख लेते हैं। एक तो हमने वहाँ पर देखा था जेंडर गैप का था, एक और देख लेते हैं इंडिया के स्पेसिफिक इंडिया के बेस पे कि जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन है इसमें जो रिजर्वेशन का प्रोविजन है पॉलिटिकल एंगल पे किया गया कि वुमेन को थर्टी थ्री परसेंट रिजर्वेशन दिया जाएगा। तो इस इसने देखो क्वेश्चन क्या है पैट्रियार्की इन इंडिया, जो भारतीय समाज में पैट्रियार्की है उस पर एक बड़ा सवाल उठाया है कि ये पैट्रियार्की को हमको कम करना है, पैट्रियार्की अब नहीं चलेगा। तो इस वे में जो कि रिजर्वेशन का प्रोविजन पॉलिटिकल एंगल पे किया गया था ताकि समाज में इस तरह के परिवर्तन आए और पैट्रियार्की वाली जो थॉट है उसमें जो कि उसमें कमी आए। तो इस तरह से हमने देख लिया कि क्या क्या कॉमन मतलब दोनों में कैसे रिलेशनशिप है SOCIOLOGY और POLITICAL SCIENCE का। उम्मीद है इतने सारे आर्ग्यूमेंट बहुत होंगे। अब देखते हैं इस पर कुछ डिफरेंस, डिफरेंस ज़्यादा कुछ खास नहीं है, मेजर मेजर चीज़ ही है। जैसे देखो यहाँ बोला जाता है कि sociology is the science of society where political science is the study of state and government. ठीक है, सिंपल सी बात है। सेकंड बोला कि the scope of sociology is wider than political science, क्योंकि देखो SOCIOLOGY में क्या आता है, हम सोशल एस्पेक्ट भी स्टडी करते हैं, इकोनॉमिकल, पॉलिटिकल, कल्चर, लॉ, बहुत फैमिली, रिलीजन, सब कुछ जो कि यहाँ पे डिस्कस करते हैं। लेकिन POLITICAL SCIENCE में केवल पॉलिटिकल एंगल ही हम लोग देखते हैं। तो ये बेसिक से मैंने डिफरेंस बताया, ज़्यादा इसमें कुछ मैंने छेड़खानी नहीं करने की कोशिश की क्योंकि अपने पास स्पेस भी कम था, जगह भी कम था। अब कंक्लूजन देखो मैंने कैसे जोड़ते हुए लिखा है, तो यहाँ पे मैंने कोट किया एक थिंकर को, एफ एच गिडिंग्स। ये क्या कहते हैं, to teach the theory of state without knowing society is like that teach someone about astronomy without knowing Newton's law of motion. यानी एफ एच गिडिंग्स कहते हैं कि किसी को बिना समाज के नॉलेज के स्टेट के बारे में पढ़ाना, यानी कि समाज के उसकी नॉलेज नहीं है लेकिन आप सीधे उसको जो है स्टेट के बारे में पढ़ा रहे हैं, ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे किसी को बिना न्यूटन लॉ ऑफ मोशन को पढ़ाए बिना या जानकारी दिए बिना एस्ट्रोनॉमी को पढ़ाना। ठीक है, तो इस तरह से मैंने कुछ कंपेयर करते हुए, कुछ एक मतलब एक तरह से एग्जांपल देते हुए, कोट करते हुए यहाँ पे दिखा है, जो कि काफ़ी मुझे सही लगा। अगर आपको भी कुछ अच्छा है, आपके पास कंक्लूजन है तो आप हमें कमेंट कीजिए, हम उसको निश्चित तौर पे ऐड करेंगे। तो ये फिर लास्ट में जाते जाते एक आप डायग्राम बना देना कि किस तरह से दोनों एक दूसरे के इन्फ्लुएंस करते हैं, दोनों एक दूसरे से कैसे जुड़े हैं, इस तरह की बात हम करते हैं SOCIOLOGY और POLITICAL SCIENCE में। तो ये रहा आज का हमारा क्लास, तो मिलेंगे अगले क्लास में कल नए क्लास नए लेक्चर के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जो भी चैनल में अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए वो चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ जुड़ जाइए।